क्लास 9 CBAC हिंदी मात्र भासा कोड 002 इसके हम दो समझेंगे क्या है इस वार का स्लेवर्स 2021-2022 का इसमें क्या-क्या कि इस तरीके से पढ़ना है तो यहां पर सुबात में इंट्रॉडक्शन दिया गया है कि क्या इस पार्टेम का अध्यान से विदार्थी अप क्या समझेंगे इसको क्या रुची रखना है देहनी बेवर्स क्या करना है फीर इसको मात्र भासे के हंदी विद्रेस का उद्या गया है तो यहां पर दिया गया है कि आप इलोट्रोनिक माध्य हम से हिंदी का वार में समझा है विस्रेशन और तर्क छमता का विकास करवा है बासा और समवेसी बहु भासिक परिक्ति के समझ का विकास करना फिर सिच्छन युगतियां दिया हुआ है कि इसमें क्या-क्या करना है फिर इंटरनेट जो इंटरनल एसेस्मेंट है उसके बारे में यहाँ पर दिया है कि आपको क्या-क्या करना है तो यहाँ पर लिखा है कि सरवन वाचन यानि मोखी बोलना समंधी योगता है तो सुनना और कॉसर कि आप क्या-क्या बोलनेंगे जैसे भासन हो गया परिचर्चा हो गया बरतलाप हो गया बाद विवाद हो गया कापीदा पाठ हो गया इसमें भी आपको नंबर रहेगा तो यहाँ पर जो इंटरनल एसेस्मेंट है वहाँ पर बताया गया है कि कुल दस नंबर कर रहेगा जो 10 नमबर में से जो आपको सुना, सरवन और वाचन का है उसको 50-50 दोन सह बांटा दएगा और इसी से मुल्यांकन करना है चाहे 9 का हो या 10 का हो तो यहाँ पर 9 का एकचली बात करने है तो सुना और कोसल कर मुल्यांकन की पार तो किस तरह का बात को सुना है कि एक अच्छी तरीके से बोलना और बोलने वाला सुनने माना चाहिए सरवन और वार्चना होना चाहिए फिर इसमें टिपनी दिया कि परिछन से पूर परिछियातियों को तियारे करे कुछ समय दिया जाए बिवनानात्वक भासा में बर्तवान काल का परियोग आपेचीत है निदारित विशाय परिस्तितियों में के अनुभव से संसार के हो जैसे कोई चुटकुला हास परसंग सुनना इस तरह भी उसमें आपको सामिल क्या जा सकता है अब हो गया कि इसमें पाथन कौसल और लेखन कौसल का तो जो है पत्री ये सब है तो अनुचेद होगा पत्र लेखन का तो हम लोग देखते है तर्वन में जैसे अगर हम लोग देखते हैं कि आपको टर्वन जो नोवंबर दिसम्बर में क्लास 9 का के आएका तो यह जो को 0 0 2 A है परिछ्छा है तो पार्ट किरम B निर्देशन 2021 काई भाईस का तो पहले एक जो है आपठ्थित गर्धियान सोगा जिसमें पांच कोसन पूचजा दागा 1 इंटु 5 कोसरन फिर आपठ्थित गर्धियान सोगा जिसमें बने कि यहां यह कभ्यांस होगा यह एक एक कोस्टन नबर जो अब्जेक्टिव यानि पांच नमर का अपठित गर्धियांस और अपठित कभ्यांस फिर अगर आप देखेंगे तो ब्याकरन में जो है सब्द निर्मान होगा दो अंक का उफसर्ग होगा जो मनिए वो भी एक पर इसको समझ लिजा पाठकरम से गध पर्षेज यानि छितिस जो होगा निधारीद पर गज्ट है कौन-कौन पाठ है तो यहां पर एक एक वहां पर भी आएगा जो से गध्यांस आएगा तो इसमें एक एक कोस्टन का पांच नमर का फिर चितिस से जो मने यहां पर चंता कैनूसर उचित थींतन के बारे में तो एक एक नमर का दो को का फिर काबे पार्ट से जो आएगा उसमें ठीक इसी तरह आएगा एक नमर का पांच को सनsl… जिसको कभें के यह तीन नमबर का होगा तो यहाँ पर यह सत्र एक में कौन-कौन सा पढ़ना है आपको गद पढ़ में तो काविखंड, कबीर, सक्या और समंध, पढ़ एक और ललात्फ गजक और रास्खान का सभई है उसके बाद जाके टर्म टू की बात करेंगे तो यहाँ पी है ठिक उसी तरह से जो 20 नमबर का गद पर्च से आएगा जैसे यहाँ देख लिए इसको समझ लिए अच्छा से फिर काविखंड से निधारित का विताओं के अधार पर वितात्यों का काविबोध प्रखने क्रिट 6 नमबर का आएगा फिर 6 नमबर का क्रिटिका से निधारित पाठों के अधार पर दो प्रखन पूछे जाएगा लेखन देख लिए किस-किस विषय पर लेखन देख लिए अनुछेद आएगा डेड़ सो सब्दों में फिर उसके बाद है कि आपको पचारिक और नपचारिक विषय पर केंदरित एक विषय पर पत्र लिखना होगा फिर किनी दो सित्यों से पर लगभग 40 सब्दों में संबाद लेखन लिखना होगा फिर लगू कता लिखना होगा फिर ये भी अंतरिक जो है इस तरह से ये क्लाइस 9 का सारा खतम होता है हिंदी कोर्स एका 002 एका थैंक दो